मनीषा का प्रश्न है, गुरुजी रीडिंग करते समय स्टोरी बिल्डिंग आना ज़रूरी है? मनीषा, प्रैक्टिस मैटर करती है, मैं ये मानता हूँ। कुछ भी जो आपने, आपको कोई क्वालिटी है आपके अंदर, कोई कला है, कोई टेक्निकलिटी है, वो सब चीज़ें जो हैं काम आ जाती हैं। जैसे फॉर एग्जांपल मैं अपना एक एग्जांपल देता हूँ आपको। मैं एक टाइम को जो है मुझे मूवीज़ देखने का बहुत शौक था। मैंने, मेरा, मेरा कुछ ऐसा होता था कि ऑलमोस्ट मैं एक दिन में जो है मैं एक मूवी जो है देखता ही देखता था, क्योंकि मेरे लिए मूवीज़ को देखना जो है बुक्स पढ़ने जैसा था। आज की डेट में मैं मूवीज़ तो नहीं देख रहा, लेकिन जो मैंने उस वक्त मूवीज़ देखी थी, आज उसकी जो स्मृति है, आज उसकी जो मेमोरी है, वो मेरे पास भी है। तो जो भी पॉजिटिव मैंने उससे सीखा था, उसको जो है मैं अपनी जो है टैरो में भी इस्तेमाल करता हूँ, as an example, as a learning. तो बात यह है कि कुछ भी जो है आप अपने जीवन में करते आए हो, वो कुछ भी वेस्ट नहीं जाता। तो मैं जब मूवीज़ देख रहा था, मुझे नहीं पता था कि एक दिन जो है उसका इस्तेमाल जो है टैरो में भी हो पाएगा। तो इसी तरह से फॉर एग्जांपल कोई अच्छा कुक है, अपनी कुकिंग एंजॉय करता है, तो वो कुकिंग के एग्जाम्पल्स जो है वो यूज़ कर लेता है अपनी रीडिंग्स करने में। सो, बात यह है कि जब आप ये बोलते हो ना स्टोरी बिल्डिंग आना ज़रूरी है, आपको सिंपली जो है जीवन के अनुभव आना ज़रूरी है और कुछ नहीं। और जीवन के अनुभव मतलब जो आपने अपने जीवन में जिया, जो आपने अपने जीवन में अनुभव किया, और जो जो आपने अपने जीवन में अनुभव किया वो बहुत नेचुरली जो है वो आपके शरीर और मन का एक हिस्सा बन जाते हैं। फिर उसी को जो है आप शेयर करो, उसी को जो है आप बांटो, उसी से जो है स्टोरीज बनती हैं। तो स्टोरी कुछ ऐसा नहीं कि कुछ अलग से जो है, हाँ अलग से लोग सीख सकते हैं स्टोरी बिल्डिंग, लेकिन अगर एक ऑथेंटिक और एक जेन्युइन स्टोरीज जो है अगर आपने क्रिएट करनी है तो वो आपके जीवन से क्रिएट होंगी, वो आपके अनुभवों से क्रिएट होंगी, वो आपने लाइफ को जो एक एक छोटे छोटे जो मोती इकट्ठे करे हैं और उसकी जो है माला जो बनाई है, उस माला से जो है आप आपके जीवन में जो है वो एक स्टोरी फॉर्म होती है जिसको आप लोगों को बांटते हो, जिसको आप लोगों के साथ शेयर करते हो।
तो मनीष, मनीषा, आपके लिए मेरा यही सजेशन है, जीवन में अपने गहरे अनुभवों को जो आपने जिया है, जो आपने सजोया है, जो आपके अच्छे अनुभव हैं, जो आपके बुरे अनुभव हैं, उन सबसे जो है कुछ ना कुछ सीखा जा सकता है। उन सबसे जो है, उन सब की स्टोरीज की तरह जो है अपने जीवन में इस्तेमाल किया जा सकता है। और वो ही चीज़ जो है दूसरे के काम भी आएगी। जब आपके अनुभव से जब आप कुछ बोलोगे, जो आपकी आँखों देखी बातों से जब आप कुछ बात बोलोगे, तो वो दूसरे को भी छुएगी, दूसरे को भी जो है वो टच करेगी और दूसरे को वो ट्रांसफॉर्म करेगी। सो रीडिंग करते समय स्टोरी बिल्डिंग आना ज़रूरी नहीं भी है और है भी, दोनों चीज़ें जो है इम्पोर्टेंट है। जो घूम फिर के जो कहीं ना कहीं मैं बात कहना चाहता हूँ वो ये है कि जब हम रीडिंग कर रहे हैं तो just be as honest as possible, जितने ईमानदार हो जाएं उतना जो है अपनी ईमानदारी को शेयर कर देना है, अपने आप को जो है बांट देना है, अपनी ऊर्जा को जो है दूसरे के साथ जो है शेयर कर देना, बांट देना है, और उसी में जो है स्टोरी भी बिल्डअप होगी, उसी में सब कुछ होगा। रामकृष्ण परमहंस की जो है स्टोरीज आपको पढ़नी चाहिए। रामकृष्ण परमहंस जी जो हैं उनकी एक आपको जो है किताब मिल जाएगी उनके आश्रम की पब्लिकेशन से। बहुत सिंपल सिंपल स्टोरीज हैं, लेकिन आप जब सुनते हो, समझते हो, तो आप कहते हो कि, कि इनमें कितने रहस्य हैं। इन छोटी-छोटी सिंपल स्टोरीज में जो है कितने बड़े जो हैं हीरे छुपे हुए हैं, और यही हीरे जो हैं आप ही की लाइफ में है। एक ज्ञानी जो है वो क्या करता है, वो अपनी लाइफ से जो है उन मोतियों को बीनना शुरू कर देता है, उनसे जो है सीख लेता है। लेकिन एक संसारी जो है वो बस आंख बंद करके जो है अपने जीवन को जीता है। और ये अनुभव सभी की लाइफ में है। हमने सिर्फ उन, उन अनुभवों को बटोरना है और अपनी लाइफ में से उसको सीखना है और दूसरे को बांटना है। इसी तरह से स्टोरीज बन जाती है।